हेलो आपर पूरी बाते असान सब्दों में जाई गई है और यह जो काफ़तान है इसके साइड में हमें लटकन यूज किया है ताकि यह थोड़ा सा इसका लुक इनहांस और यह पार्टी वेर लुक दे इससे आप पार्टी शादी यह किसी भी फंक्शन में अराम से वेर कर सक करते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसके लिए हमने लटकन्स लिये हैं 50 पीसे और यह देखे फंट स्मूती जो हम प्लाजो में लगाएंगे और लैस लिया है जो हम नेके डिजाइन में लगाएंगे सबसे पहले फैब्रिक को हाफ फोल्ड करेंगे और अगे की लेंद्ध हमें 41 आपकी मरेंगे फॉल्ड करेंगे यह लिया थिदे हमारा इंच पूल्ड करो ताकि वन इंच आर्पक जाए में जाए गर जो हम आउनिद्ध करेंगे फैब्रिक को हमने यह देख़ए फुोर फोल्ड करेंगे और यह जो बन जाएगा जा नहीं की जो weight है वो 3 inch और इसकी जो length है वो हम 5 inch रखेंगे आप अपने according बड़ाय चोटा कर सकते हो और हमने यहाँ पर goal shape का गला रखा है आपको जो भी design चाहिए आप वो रख सकते हैं अब चली measurement करते हैं सबसे पहले जो भी आपका chest size हो उसे 4 से divide करें और plus 2 inch margin लें तो हमने इसे 10 inch र निशान लगाएंगे तो यहाँ पर same camera size को 4 से divide करें और plus 2 inch extra और यहाँ पर hip size दो उसे 4 से divide करें और plus 2 inch extra तो हमारा 8 आया था तो हमने 2 inch extra लिया है तो 10 inch पर हमने mark किया है और सभी marks को एक दुसे से जोड़ लेंगे और friends यहाँ पर जो नमाला shoulder का हमें line देना है तो उसके लि marking front side में किया है क्योंकि सलाई उपर की side देनी होती है जो 14 inch है यहाँ पर हम थेड़ लगाएंगे लटकन ताकि बहांने में use do आप चाहे तो लास्टिक भी लगा सकते हो same marking दोनों side करनी है ताकि सलाई करने में कोई भी परिशानी ना हो और जो हमने गला का design बनाया था उसे ह सलाई करेंगे और यह देखिए यह हमारा निक का design उपर की side में fabric कट किया है उसे तरीके से निक पर रखके पिछे की side में fold करके सलाई लगाएंगे फिर जो पीछे में extra fabric है उसे फोल्ड करके उसके पर सलाई करेंगे तो निक बन के तयार हो चुका है आप चलिए यहाँ पर इसके उपर से हम एक fabric लेंगे जो हमारी 2-inch है उसे उपर के side से भी fold करेंगे और नीचे की side से भी fold करके इस तरीके से लगाएंगे आप असान से देख लो की किस तरीके से हमने इसके उपरatically लगाया है हमने यहाँ पर आपको simple तरीके से बताया है ताकि आपको पूरी बाती असानी से समझ में आए तो इस तरीके से आपको पूरे फैबरिक पर साई लगानी है आप चाहो तो इसके उपर लास्टिक भी लगा सकते हो पर आपको लास्टिक पीछे की साइट से लगानी होती है और ये फैबरिक उपर की साइट से आता है क्योंकि इसके अंदर से हम थ्रेड पास करेंगे जो हमें adjust करने में help करता है सो यह देखे फेंट इसकी सलाई हो चुकी है सीम यही सलाई हमने back के साइड में भी की है और उपर में देखे फेंट हमने थोड़ा सा प्लेस खुला छोड़ा है और यह हमारा back fabric है इसमें हमने सलाई लगा ली है तो चलिए अब back और और front दोनों के shoulder को इस तरीके से ब्राबर करते हैं और सबसे पहले shoulder की सलाई देंगे दोनों side में जो हमारा लंबा सा shoulder है हमें उसकी सलाई देनी है काफतान में जो shoulder होता है वो बहुत long हो जाता है क्योंकि यह पुरा straight रहता है आप चाहूं तो fabric को बिना cut के भी सलाई कर सकते हो अगर आप cut करते हो ना तो आपका shoulder एकदम proper place पे आता है तो इसलिए हमने इसके उपर cut किया है तो हमने front और back दोनों पार्ट को एक दुसरे के साथ रखकर सलाई लगा ली है तो हमारा shoulder joint हो चुका है अब इसके बाद यह जो हमारा side वाला fabric काफ्तान का उसमें लगाएंगे हम लटकन तो हमें 5-5 इंच पे mark करनी है पूरी fabric पे और उसके लिए हमने एक लटकन लिया है जिसकी length 4 इंचेज है तो इस तरीके से जो लटकन है ना इसे सुई में पहले हमने डाल लिया है अब इस तरीके से आपको जहां पर माक किया आपने आगे की side से डालनी है और पीछे की side से यह बाहर आ जाएगा में 15 लटकन दीए है और कि side में we have time 5 आपीं में हमने 4 साइड में लटकन लगाई है हमने तो इस तरीके से बस नॉट मारनी है और उसके बाद fabric को इल्टा करके वमें ऽ्लाय लगानी है तो यह देखि है पुरे लटकन सेट हो चुके हैं अब इसके बाद फैबरिक को इस तरीके से उल्टा करें और फ्रेंट्स टू फोल्ड करके स्लाई लगानी है स्लाई लगाते वक्त ध्यान रखें जो लटकन का जो थेट था ना उससे हमें फैबरिक के अंदर डालनी है और इस तरीके से क्लीन स्लाई लगानी है सिंपल है फ्रेंट्स बहुत इजी है फैबरिक अपने आफ वोल्ड हो जाएगा और आप उसके उपर असानी से स्लाई लगा ले सकते हैं हमने आपको यहाँ पर सारी बाते असानी से समझा दी है अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और फ्रेंट्स लगा लेने के बाद अब हम इसके वपर लगाएंगे लैस तो यह जो साइड वाला एरिया है यहाँ पर हमें इस तरीके से लैस को रखनी है और चारो साइड में स्लाइ लगानी है तो हमने टू टाइम स्लाइ लगाई है लैस से तो काफसान की स्लाइ हो चुकी है अब इसके बाद देंगे फिटिंग की स्लाइ तो हमने जो मार्क किया था ना वो दीख नहीं रहा है तो दोबारा मार्क कर लेंगे ये देखे फैंस, ये सारे marks है फैंस जो mark किया है आपको केवल उसके उपर ही slide लगानी है, तो चलिए slide स्टार्ट करते हैं और नीचे की side में हमें केवल यहां तक ही slide देनी होती है ताकि fabric नीचे की side से पूरा fit ना हो, ये shoulder and then ये chest वाला area, फिर दन front side में दोनों तरफ slide लगानी है और आपका काफ़तान बनकर ready हो जाएगा बस इतने steps फॉलो करने होते हैं और काफ़तान की slide complete हो जाती है hope आपको सारी बाते असानी से समझ में आ गई होंगी तो ये देखे friends, आप friends बीच में जो है ना हम thread लगा लेते हैं उसके बाद आपको पूरे काफ़तान का लुक दिकाते हैं ये देखेesh ही साइड में लठकंस है ये है पूरे काफ़तान का लुक side में लेटकंस and देन नीचे में 4 साईड में लठकंस और ये इसका plazo नीचे में में इसमें मोतियां लगाई है प्लाजो की वीडियो अलग से आएंगी जो आप देख लेना और यह दुपट्टा दुपट्टे के साइड में अमने लैस लगाया है यह है काफतां ड्रेस का पूरा लुक कोई भी क्वारी हो कमेंट बॉक्स में पूछ ले और फैंस ठैंक्स फर वाचिंग इस वीडियो तरिंग टेक केव के पूरुट सबस्ताइब चाहिए।